खबर यूपी के चित्रकूट से है, जहां पर भयंकर तूफान के बीच में आग के तांडव ने ऐसा कहर बरपाया कि सब कुछ जलकर खाक हो गया। लपटों की रोशनी से आसमान लाल हो उठा। चीख पुकार और भगदड़ के बीच में दैत्याकार लपटों पर काबू पाने का प्रयास देर रात तक चलता रहा। मौके पर भारी पुलिस के साथ में दमकल की कई गाड़ियां विकराल लपटों को काबू करने में लगी रही। घटना से इलाके में कोहराम की स्थिति भी उत्पन्न हो गई। फिलहाल किसी के हताहत होने की सूचना नहीं है, ये राहत की खबर है। अलबत्ता घर गृहस्थी सब कुछ आग की लपटों के आगोश में नष्ट हो गया। आपको बता दें कि ये पूरा मामला जनपद के राजापुर थाना क्षेत्र के अंतर्गत सुरवल गांव के बेहन का पुरवा का है, जहां पर रविवार की रात को आग ने अपना रौद्र रूप धारण किया। भीषण आंधी तूफान के बीच गांव में लगी आग ने 45 से अधिक घरों को अपने आगोश में लेते हुए सब कुछ जलाकर खाक कर दिया।